नमस्कार, आज मैं आपको इंटेक सिस्टम के भागों के अंतर्गत intake manifold या Inlet manifold के बारे में आज आपको बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। intake manifold एक ऐसा पार्ट है जो डीजल इंजन में एयर क्लीनर तथा इंजन के इंटेक में इंटेक पोर्ट के बीच फिट किया जाता है तथा पेट्रोल इंजन में कार्बोरेटर तथा इंजन के इंटेक पोर्ट के बीच फिट किया जाता है। यह एयर क्लीनर से आने वाली साफ हवा को इनलेट पोर्ट तथा इनलेट वाल्व के रास्ते सुगमता से इंजन सिलेंडर में जाने देती है। Inlet manifold कास्ट आयरन या एल्यूमिनियम से बनाए जाते हैं। Manifold एक अथवा अनेक रास्तों तथा मोड़ का एक समूह है जो किसी इंजन के एयर क्लीनर से इनलेट पोर्ट तक सिलेंडर की संख्या के अनुसार डिजाइन किया जाता है। जैसे कि सिंगल सिलेंडर इंजन में एयर क्लीनर से आने वाली जो शुद्ध हवा है, इसके लिए इनलेट पोर्ट तक केवल एक ही पैसेज या मार्ग बना होता है, जबकि मल्टी सिलेंडर इंजन में एयर क्लीनर से आने वाली शुद्ध हवा के लिए सिलेंडर की संख्या के अनुसार या इनलेट पोर्ट की संख्या के अनुसार Inlet manifold पर पैसेज या मार्ग बनाए जाते हैं। जैसा कि यहाँ चित्र पे छह सिलेंडर इंजन के लिए manifold बना हुआ है। यहाँ पर एरो मार्क के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है कि यह एयर क्लीनर या कार्बोरेटर से आने वाली जो शुद्ध हवा है यहाँ से प्रवेश करेगी और इस रास्ते को छह भागों में बांटा गया है, छह सिलेंडर इंजन के अनुसार, जो एक सिलेंडर के लिए, दो सिलेंडर के लिए, नंबर तीन सिलेंडर के लिए, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर छह सिलेंडर के जो इंटेक पोर्ट हैं, ये उन रास्तों को बराबर मात्रा में हवा या चार्ज की जो मात्रा है <clears throat> उसको डिवाइड करती है। तो ये है छह सिलेंडर इंजन के लिए Inlet manifold. एक सिलेंडर इंजन में जैसा कि यहाँ चित्र में दिया हुआ है, एयर क्लीनर से जो इंजन के intake manifold, इंटेक पोर्ट है वहाँ तक एक ही मार्ग या रास्ता बना हुआ है Inlet manifold के माध्यम से। तो इस तरह से Inlet manifold की बनावट होती है।
Inlet manifold को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि इनके अंदर का रास्ता स्मूथ रहे, ताकि डीजल इंजन में शुद्ध हवा और पेट्रोल इंजन में चार्ज, जिसे हवा और पेट्रोल का मिश्रण, को inlet manifold से गुजरते समय किसी भी तरह की कोई रुकावट ना हो या कोई बाधा ना हो तथा हवा या मिश्रण को इनलेट पोर्ट के रास्ते सभी सिलेंडर में बराबर मात्रा में पहुंचाई जा सके। पेट्रोल इंजन में inlet manifold के अंदर चार्ज या मिश्रण कंडेंस ना हो, इसके लिए भी ध्यान रखा जाता है, क्योंकि कार्बोरेटर से पेट्रोल वेपर होकर inlet manifold में पहुँचता है। Inlet manifold को सिलेंडर हेड के इनटेक पोर्ट पर स्टड के माध्यम से टाइट किया जाता है तथा प्रत्येक जोड़ पर गैस्केट का प्रयोग किया जाता है ताकि वहाँ से हवा लीक ना हो पाए। Inlet manifold के कार्य। Inlet manifold चार्ज को सभी सिलेंडरों में बराबर हिस्सों में विभाजित करे। Inlet manifold चार्ज को सभी सिलेंडरों में पहुंचाए। इसमें आए हुए चार्ज का एयर फ्यूल रेशो में कोई अंतर ना आए। इसमें हवा और चार्ज के बहाव में कोई रुकावट भी ना हो तथा इसमें आया हुआ जो चार्ज है, जो मिश्रण है पेट्रोल इंजन में, वह कंडेंस न हो। तो अब तक के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।